तो hello guys, welcome back to new video. तो सभी लोग बहुत बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं कि L&T का जो det के लिए असेसमेंट हुआ था 15 जून को, तो उनका असेसमेंट का रिजल्ट कब आने वाला है या फिर अगर बोल सकते हैं तो क्या interview कब होने वाला है। तो interview होने से पहले आपको पता चलेगा कि आप असेसमेंट क्वालिफाई किए हैं कि नहीं किए हैं, तभी उसके बाद जाके आपका interview होने वाला है। तो उसी का अभी तक कुछ अता पता चला नहीं है। तो अभी तक असेसमेंट का रिजल्ट क्यों नहीं आया इसके बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं और कब तक आ सकता है ये भी थोड़ा डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो इस साल कब आएगा उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि लास्ट ईयर 2023 में det का जो रिक्रूटमेंट हो रहा था ओपन कैंपस इसी तरह जिसमें सारे कॉलेज एलिजिबल थे, उन लोग का कब हुआ था। तो 2023 में जो असेसमेंट हुआ था Diploma engineer ट्रेनिंग का L&T construction में, उनका हुआ था 22 अप्रैल को, 22 अप्रैल 2023। और करीब दो सप्ताह बाद मतलब 6 अप्रैल को और कुछ कुछ लोगों का 10 अप्रैल को भी आया था। मतलब उनको फिर सिलेक्शन का ईमेल आ गया था कि नेक्स्ट फेज के लिए वो लोग सेलेक्ट हो चुके हैं। उनके बाद उनको फिर थोड़ा डॉक्यूमेंट शायद सबमिट करना था, उसके बाद जाके interview हुआ था। 22 अप्रैल को जो असेसमेंट हो चुका है उसके बाद 6 मई को उनका नेक्स्ट फेज के लिए सिलेक्शन ईमेल आया। उसके बाद फिर 17 मई को जाके interview हुआ। मतलब स्टार्टिंग हो गया था, आगे पीछे कुछ लोगों का हो सकता है, एक ही दिन सबका interview नहीं हो जाता है। तो 17 मई को हुआ था अगर interview तो लगभग 3 सप्ताह हो चुका था। और अभी हम लोग बात करें कि अभी कब हो सकता है, तो जैसे आप लोग का असेसमेंट जो हो चुका है 15 जून को हो चुका है, कुछ लोगों का 18 जून को हुआ था जो लोग उस दिन नहीं दे पाए थे। मतलब उनका भी अभी 3 सप्ताह से वैसे तो देखा जाए तो हो गया है 3 सप्ताह की 15 दिन उधर और इधर 7 दिन हो गया। और अभी जो है 7 जुलाई है और अभी तक कोई अपडेट नहीं आया है L&T की तरफ से, तो कब आ सकता है। तो अभी इसलिए नहीं आ रहा है, उसमें एक रीज़न ये हो सकता है कि 30 जून से L&T construction में जो GTs और PGTs join किए थे उनका ओरिएंटेशन चल रहा है। ओरिएंटेशन जो है वो चेन्नई और मुंबई में दो जगह चल रहा होता है। कुछ लोगों का चेन्नई में होता है, कुछ लोगों का मुंबई में होता है, मुंबई और चेन्नई का हेडक्वार्टर्स में। उसके बाद ये जो ओरिएंटेशन है लगभग 7 दिन का चलता है। तो इस टाइम तो HR मतलब समझ लो जो हायरिंग टीम है वो पूरी तरह से बिजी रहती है, उनको ऑनबोर्ड करने में, उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, उनको ऑनबोर्ड करने में, और वहाँ पे जो उनका अकोमोडेशन होगा 7 दिन के लिए वो, और जितना भी ओरिएंटेशन में प्रोग्राम्स होता है वो सब में हर IC के मतलब जितना जितना L&T के अंदर अलग अलग बिजनेसेस है सब में हायरिंग टीम होगी, वो सब लोग उस टाइम बिजी रहते हैं जो फ्रेशर्स को हायर कर रहे हैं। तो इस बीच उन लोग interview कंडक्ट करवाना बहुत मुश्किल होगा मेरे हिसाब से, तो इसलिए अभी नहीं आ रहा है। और 7 दिन तो हो गया, ओरिएंटेशन लगभग खत्म हो गया होगा शायद। उसके बाद नेक्स्ट वीक मतलब जो और 7 दिन होने वाला है, तो ये इस टाइम भी HR लोग थोड़ा बहुत बिजी हो सकते हैं। और साथ में जो अब चेन्नई में 7 दिन का ओरिएंटेशन के बाद सभी लोगों का अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन में भेज दिया जाता है और बहुत लोगों को CSTI भेजा जाता है ट्रेनिंग के लिए। तो CSTI भी L&T का ही एक अलग ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है। उसके बाद फिर बहुत लोगों को डायरेक्ट जो जॉब लोकेशन भेज दिया गया है, तो वहाँ भी लगभग एक सप्ताह के लिए वहाँ भी कुछ फॉर्मेलिटीज होता है ज्वाइनिंग के टाइम, और वहाँ भी ओरिएंटेशन टाइप का थोड़ा मतलब जिस IC में गए या फिर जिस लोकेशन में गए वहाँ भी उन लोग को इंट्रोड्यूस कराया जाता है अलग अलग डिपार्टमेंट्स और क्या क्या वर्क होता है वहाँ पे उससे। तो उस टाइम भी थोड़ा बहुत फॉर्मेलिटीज होता है, तो वहाँ भी HR थोड़ा बिजी हो सकते हैं। मतलब अगर 30 जून में स्टार्ट हुआ है GTs लोग का ओरिएंटेशन, तो वो दो सप्ताह तो एचआर बिजी रहेंगे, तो उस टाइम उन लोग का इंटरव्यू कंडक्ट करवाना मुश्किल है। तो आप लोग का हो सकता है जो डीईटीज़ का एग्जाम, जो डीईटीज़ का असेसमेंट हो चुका है उनका रिजल्ट थर्ड जुलाई मतलब थर्ड वीक ऑफ जुलाई में आ सकता है या फिर उसके बाद आएगा, हो सकता है फोर्थ वीक ऑफ जुलाई में आए। जैसे आपको पता चलेगा असेसमेंट आपका क्लियर हो गया तो हो सकता है within one to two weeks में आपका इंटरव्यू भी खत्म हो जाए। इसके बारे मतलब इंटरव्यू कब होने वाला है या फिर असेसमेंट का रिजल्ट कब आने वाला है, इससे इसको सोच सोच के परेशान होने से आपका कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला, मतलब इसमें आपका टाइम भी वेस्ट होगा। रिजल्ट कब आने वाला है ये सोच सोच के परेशान होने से अच्छा है कि आप अपने आप को इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर करो, क्योंकि जो रिजल्ट आने वाला उसको तो आप चेंज नहीं कर सकते, आपका असेसमेंट हो चुका है तो उसमें आपका कोई कंट्रोल नहीं है। आपके पास जो आप कंट्रोल है वो आपका प्रिपरेशन ही है। तो अगर आप अभी इंटर मतलब अगर मान लो कि नेक्स्ट वीक ही अगर आपका इंटरव्यू हो जाता है तो उसके लिए क्या अपने आप से पूछ सकते हो कि उसके लिए आप रेडी हो कि नहीं हो। अगर रेडी नहीं हो तो रेडी होना पड़ेगा। तो लास्ट में अगर ऐसे कंक्लूजन में बात करें तो रिजल्ट जो है हो सकता है थर्ड वीक ऑफ जुलाई में आ जाए या फिर फोर्थ वीक ऑफ जुलाई, मतलब लास्ट वीक जो जुलाई का है उसमें। और रिजल्ट आते ही आपका within one to two weeks में आपका इंटरव्यू भी हो जाएगा। तो उसके लिए आप अपने आप को पहले से प्रिपेयर करके रखो, क्योंकि जब असेसमेंट भी होने वाला था उस टाइम भी मैंने आपको बहुत पहले आपको बता दिया था कि जब असेसमेंट होने का रहेगा उसी टाइम होगा, ना पहले होगा ना बाद में होगा। और इंटरव्यू होने का है वो भी उसी टाइम होगा जब होने का रहेगा। तो उससे कोई फ़ायदा नहीं है आपको कि कब होने वाला है, इसके लिए वेट कर करके मतलब पता चल जाएगा वो अच्छी बात है, लेकिन अगर आपको पता नहीं चल रहा है तो उसी के आ, मतलब आशा में बैठे हुए कि पता चल जाए तो भी हम कोई एक्शन लेंगे, तो ये इसमें आपका टाइम ही लॉस हो रहा है और कुछ नहीं हो रहा है। और इन जब असेसमेंट हो रहा था उससे भी एक दिन जस्ट पहले बहुत लोग पूछ रहे थे कि कैसे असेसमेंट क्लियर होगा, क्या पढ़ना है क्या नहीं। तो एक दिन पहले कुछ नहीं होने वाला, जितना पहले आपका पढ़ा हुआ है उसी से डिसाइड होगा कि आपका असेसमेंट क्लियर होना था या नहीं। और बाकी इंटरव्यू में सेम ही है कि एक दिन पहले बहुत लोग अभी मैसेज करेंगे, कमेंट करेंगे कि इंटरव्यू में क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, इंटरव्यू के लिए इंटरव्यू कैसे क्लियर करें, कोई एकदम तीन चार क्वेश्चन बता दो जिसको अगर पढ़ लिए तो इंटरव्यू क्लियर हो जाएगा। ऐसा मतलब ऐसा तो होता नहीं है। जो लोग ऐसे लास्ट टाइम पे प्रिपेयर करने वाले हैं उन लोग का उन लोग का लक ही है, अगर लक साथ दिया तो ही होगा। जो लोग अपने चांसेस ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं सिलेक्शन का तो वो लोग अभी से प्रिपेयर करो, सिंपल है। बाकी मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। अगर और कुछ डाउट्स या क्वेश्चन है नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हो, मतलब कॉमन डाउट्स होंगे सबके, तो मैं ट्राई करूंगा नेक्स्ट वीडियोस में उसको कवर करने का। बाकी मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.